तो चलिए बात करते हैं तीसरे सेट की जो कि Coorg से है, और Coorg का जो है ना इसमें जो है ना वो हम लोग डिस्कस करेंगे चार क्वेश्चंस जो कि शॉर्ट क्वेश्चंस है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, why is Coorg called the land of rolling hills, मतलब Coorg को रोलिंग हिल्स की भूमि क्यों कहा जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर है Coorg is called, Coorg is called the land of rolling hills because the city is situated on the gentle sloping hills. The entire area is also covered with these hills as well. मतलब इसका मतलब ये हुआ क्या ना कि Coorg जो है ना वो रोलिंग हिल्स की भूमि इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जो है ना शहर जो है ना एक कोमल ढलान वाली पहाड़ियों पे स्थित है, यानी कि जेंटल स्लोपिंग हिल्स वाली ढलान वाली क्या है हिल्स पे जो है ना पहाड़ियां जो है ना उसके ऊपर जो है ना ये स्थित है। और जो है ना वो पूरा का पूरा जो क्षेत्र जो है ना पहाड़ियों से क्या है घिरा हुआ है, यानी कि कवर्ड है। तो इसके वजह से फिर से मैं बता दे रहा हूं कि Coorg को लैंड ऑफ रोलिंग हिल्स क्यों कहा जाता है। Coorg को लैंड ऑफ रोलिंग हिल्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि Coorg is called land of rolling hills because the city is situated on the gentle sloping hills. मतलब कि जो ढलान जो है ना इसके ढलान जो है ना वो क्या है कोमल ढलान वाली पहाड़ियों पे क्या है ना वो स्थित है, इस वजह से कहते हैं। और पूरा का पूरा पहाड़ी जो है ना वो किस चीज से, मतलब पूरा का पूरा एरिया जो है ना वो पहाड़ियों से क्या हुआ ना घिरा हुआ है इसको। और इसके बाद जो है ना हम लोग क्वेश्चन नंबर वन का ना कुछ पार्ट को, अगर ये वर्ड का प्रॉब्लम आ रहा है तो उसके लेंथ को बढ़ाने के लिए कि ये Coorg जो है ना किस जगह पे स्थित है, जैसे कि हम लोग बात कर चुके हैं मैसूर और मैंगलोर के बीच में ना Coorg डिस्ट्रिक्ट जो है ना वो क्या है, है। तो वो चीज को ना कुछ यहाँ पे हम लोग ऐड कर सकते हैं अपने क्वेश्चन नंबर वन से जो पहले बात कर चुके उसको ऐड कर सकते हैं इस जगह पे। चलिए आते हैं अब हम लोग दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन इज की what do, what do you know about the Bylakuppe as mention in the lesson Coorg. जो Coorg में जो बात कही गई है, यानी कि जो पाठ जो है ना Coorg का जो चैप्टर है उस चैप्टर में एक शब्द वर्णित है जिसका नाम है बायलाकुप्पे। तो बायलाकुप्पे से आप क्या समझते हैं? तो Bylakuppe is India's latest Tibet settlement of Buddhist monk, ठीक है ना। मतलब क्या हो गया इसका मतलब ये हो गया क्या, बायलाकुप्पे जो है ना बुद्ध बौद्ध भिक्षुक जो है ना बौद्ध भिक्षुकों की भारत में नवीनतम जो है ना सबसे आ, क्या है ना नई बस्ती है। मतलब बुद्ध भिक्षुकों का एक जो है ना सबसे जो न्यू जो है ना सबसे जो लेटेस्ट जो है ना सबसे जो नया जो क्या बोलते हैं ना जो कि एक सेटलमेंट या फिर बोले उसको कि आ, उनका जो है ना एक बस्ती है, ठीक है ना। और they wear red और and yellow robe and can be seen here. और वो जो है ना लाल रंग के कपड़े में ना, लाल और गेरुआ वस्त्र में और येलो रंग के वस्त्र में जो है ना वो देखे जा सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये हो गया इसका सेकंड क्वेश्चन का आंसर। अब आते हैं हम लोग बात करते हैं ना तीसरे क्वेश्चन की बात, ठीक है ना। तो तीसरा क्वेश्चन क्या है, why has Coorg been referred as a piece of heaven. मतलब Coorg को जो है ना वो धरती का जो है ना एक स्वर्ग माना गया है, धरती का जो है ना एक पीस ऑफ हीवन, यानी कि हीवन का जो है ना एक पीस माना गया है, एक टुकड़ा माना गया है, जो कि गॉड के किंगडम से ऐसा माना गया है। क्या कहा जाता है क्या, ये जो है ना भगवान का जो किंगडम है ना, जो गॉड का जो किंगडम है ना, उस किंगडम से बिखर के या फिर बोले उस किंगडम से निकल के ना धरती पे आके बसा हुआ है, ऐसा कहा जाता है। या इसको दूसरे तरह से इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, throw some light on the on biodiversity, biodiversity of Coorg, यानी कि Coorg के बायोडाइवर्सिटी के बारे में बताना है, जैव विविधता के बारे में, Coorg के जैव विविधता के बारे में हमें कुछ कहने के लिए भी देता है कभी-कभी, ठीक है। तो इसका हम लोग किस तरह से आंसर करेंगे, Coorg is often referred to as the small piece of even heaven because it is its natural beauty. तो इसका मतलब ये हुआ ना कि Coorg को अक्सर उसके प्राकृतिक सुंदरता के कारण स्वर्ग के एक छोटे से टुकड़े के रूप में जाना जाता है। मतलब Coorg को ना किस लिए माना जाता है, एक स्वर्ग का एक पीस माना जाता है, टुकड़ा माना जाता है, क्योंकि ये काफी सुंदर है, ठीक है ना। It is a home to evergreen forest, rain forest. ये जो है ना क्या चीज यहाँ पाया जाता है, Coorg में क्या क्या चीज पाया जाता है, तो पहला चीज है ना सदाबहार जो है ना रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं, यानी कि वर्षा वन पाए जाते हैं। rolling hills यानी कि rolling hills पाए जाते हैं। कॉफी प्लांटेशन पाए जाते हैं यहाँ पे, स्पाइसेस ट्रीज पाए जाते हैं, और ये काफी जो है ना ये बिल्कुल ये क्या है वो बहुत ही ब्यूटीफुल होता है, ठीक है ना। और इन सब चीज जो है ना मिला के इसको जो है ना बहुत ही एक खूबसूरत लुक देता है। तो एक हो गया, और इसके वजह से इसको माना जाता है क्या कि स्वर्ग जो है ना, ईश्वर का जो, जो स्वर्ग है ना, स्वर्ग से टूट के निकला हुआ एक हिस्सा जो है ना वो धरती पे आके बस गया, एंड that is Coorg, ठीक है। अब देखिए इसका, it is again a home to squirrel. ये जो है ना ये क्या है ना गिलहरियों का भी एक घर होता है, लंगूर्स का भी एक घर होता है, लंगूर भी यहाँ पाए जाते हैं, एलिफेंट्स भी पाए जाते हैं एंड बटरफ्लाइज भी पाए जाते हैं, और कई सारे और भी क्रीचर्स पाए जाते हैं यहाँ पे। All these Biodiversities contribute to its scenic beauty. और ये सब जो है ना इसकी प्राकृतिक सुंदरता को ना बढ़ाने में योगदान करते हैं। ठीक है, इसके प्राकृतिक सौंदर्य को बढ़ाने के लिए ना ये सारे जो बायोडाइवर्सिटी है ना, जो जैव विविधता जो है ना, वो क्या करता है ना, इसको कंट्रीब्यूट करता है इसको खूबसूरत बनाने में। तो ये हो गया। अब आते हैं हम लोग लास्ट क्वेश्चन की बात। तो what legacy have the colonial power left to the district of Coorg. इस डिस्ट्रिक्ट में ना, यानी कि Coorg जो डिस्ट्रिक्ट है ना, इस Coorg डिस्ट्रिक्ट में कॉलोनियल यानी कि ब्रिटिश रूल का क्या-क्या पहचान है, क्या-क्या जो है ना जिले में क्या-क्या विरासत छोड़, मतलब कि उपनिवेश जब बना था ना, इंडिया जब उपनिवेश था ब्रिटिशर्स का, तो उस समय का क्या-क्या वो लोग विरासत में छोड़ गए, यानी कि लेगेसी में क्या-क्या छोड़ गए। बंगला और कॉफी बागान कह सकते हैं क्या, the legacy of bungalows and coffee plantation are the evident of the colonial power left to the district of Coorg. मतलब इसका मतलब ये हो गया क्या कि बंगलों और कॉफियों का बागान की विरासत Coorg जिले को छोड़, छोड़ी गई है। ठीक है ना, ये जो है ना वो कॉलोनियल पावर के लिए ना ये एक लेगेसी के रूप में, यानी कि इसके जो है ना एक विरासत के रूप में छोड़ा गया है। अब यहाँ जो है ना इसके जो है ना इस, इस, इस आंसर का ना लेंथ बढ़ा सकते हैं Coorg के बारे में कुछ ज़्यादा जो है ना इसके बैकग्राउंड में हम लोग लिख के, लाइक Coorg, Coorg जो है ना वो कहाँ स्थित है, मैसूर और बै-, मैसूर और मैंगलोर के बीच में है। देन यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें, इन चीज़ को ना पैडिंग करके हम अपने इस आंसर का ना या जो भी आंसर हमें छोटा दिखाई देता है ना उसको जो है ना थोड़ा सा इलेबोरेट कर सकते हैं, थोड़ा सा और उसके जो है ना बढ़ा सकते हैं। थैंक यू बच्चा लोग।